Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, CTET 14-15 दिसंबर को टारगेट करते हुए हमारी SST की क्लासेस कंटिन्यू है, जिसमें इस समय हमारी पॉलिटी क्लास चल रही है। ठीक है, क्लास 6, 7, 8 की हिस्ट्री कंप्लीट हो गई, 6, 7, 8 की जियोग्राफी कंप्लीट हो गई, वो भी हमने चैप्टर वाइज क्वेश्चंस भी करवाए हैं, हर चैप्टर के साथ क्वेश्चंस भी करवाए हैं। पॉलिटी हमारी 6, 7 की पॉलिटी भी कंप्लीट हो गई। क्लास 8 यानी कक्षा 8 की पॉलिटी चल रही है, जिसमें 3 चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, उनके PYQ हमने साथ में नहीं करवाए थे। तो आज की क्लास में जो इधर कक्षा 8 की पॉलिटी के 3 चैप्टर कंप्लीट करवाए हैं, उसके PYQ हम लोग करेंगे। टोटल 25 क्वेश्चंस के लगभग है, तो इन प्रश्नों को हम समझेंगे। जितनी भी क्लासेज हुई हैं उनकी प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जिस भी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे आप सीधा आपके सामने वही प्लेलिस्ट पूरी खुल करके आ जाएगी और आप सीक्वेंस में सभी वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है। आइए लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। पहला प्रश्न आपके सामने कहता है कि हमारा संविधान ये सुनिश्चित करता है कि शासन की व्यवस्था केवल कुछ विशेष अधिकृत लोगों को सम्मिलित नहीं करती। कहता है कि हमारा संविधान ये फिक्स नहीं करता कि जो शासन की व्यवस्था है वो केवल कुछ विशेष जिनको अधिकार प्राप्त हैं वही लोगों को सम्मिलित नहीं करती जो सभी के लिए निर्णय लें। यहाँ सरकार के विभिन्न स्तर हैं, अलग अलग स्तर पर सरकार काम करती है, जो संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार प्राप्त करते हैं। यह भारतीय संविधान के निम्नलिखित विशेषता की व्याख्या करता है। किसकी व्याख्या करता है ये? संघवाद की, शक्तियों के बंटवारे की, धर्मनिरपेक्षता की या फिर संसदीय शासन की व्याख्या करता है। तो इसको ये जो हमारी व्याख्या है वो है संघवाद की, जिसको हम फेडरलिज्म भी कहते हैं। इसमें कहा गया है, इसका मतलब है कि देश में एक से ज़्यादा स्तर की सरकारों का होना। भाई देश में एक से अधिक स्तर की सरकारें हैं, सरकार के विभिन्न स्तर हैं और जो क्या करते हैं, जो संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार प्राप्त करते हैं। हमारे देश में राज्य स्तर पर भी सरकारें हैं, केंद्र स्तर पर भी सरकारें हैं, सरकार है। पंचायती राज व्यवस्था क्या है, शासन का तीसरा स्तर होता है। ठीक है, ये किसका, ये संघवाद में ये सब कहा गया है। और क्या कहा गया है कि हमारा संविधान ये सुनिश्चित नहीं करता कि शासन की व्यवस्था केवल कुछ विशेष अधिकृत यानी कि जिसमें राजधानी दिल्ली में बैठे मुट्ठी भर लोग ही पूरे देश का फैसला ना लें, यानी कि शासन की व्यवस्था केवल कुछ विशेष अधिकृत लोगों को सम्मिलित नहीं करती जो सभी के लिए निर्णय ले सकें।
है ना। और आगे इसमें क्या कहा गया है, इसमें आगे कहता है कि इसमें बताया गया है कि कौन से स्तर की सरकार किन मुद्दों पर कानून बना सकती है, है ना। और प्रत्येक स्तर की सरकार अपने कार्यों के लिए पैसे का इंतजाम कहाँ से करती है। संघवाद के अंतर्गत राज्य केवल केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि नहीं होते, उन्हें भी संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार मिलते हैं। ठीक है, तो ये सारी बात किसमें कही गई है, संघवाद में कही गई है। यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन ए रहेगा फेडरलिज्म, यह राइट हो जाएगा। वेरी गुड, बेहतरीन प्रश्न। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न कहता है, देखिएगा, राज्यसभा के विषय में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं। हमें इसमें बताना है कि कौन से कथन सही है, कौन से गलत। पहली बात, पहला पॉइंट कहता है राज्यसभा के 12 सदस्य प्रधानमंत्री द्वारा नामांकित किए जाते हैं। राज्यसभा के सदस्य का चुनाव विभिन्न राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं। ये मुख्यतः संसद में राज्यों के प्रतिनिधियों के रूप में काम करती है। और डी कहता है कि इसकी लोकसभा के द्वारा प्रवर्तित नियमों की पुनरावृत्ति एवं परिवर्तन में अहम भूमिका होती है। अब इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा गलत है, तो ये चारों ऑप्शन हमें यहाँ पे मिलेंगे। पहला पॉइंट कह रहा था कि राज्यसभा के 12 सदस्य, कितने? 12 सदस्य जो हैं वो प्रधानमंत्री के द्वारा नामांकित किए जाते हैं, नहीं राष्ट्रपति की ओर से मनोनीत किए जाते हैं। इसलिए पहला जो पॉइंट रहेगा वो कट जाएगा, क्योंकि वो प्रधानमंत्री द्वारा नहीं राष्ट्रपति की ओर से मनोनीत किए जाते हैं 12 सदस्य। ठीक है, पहला ऑप्शन कट गया। दूसरा कह रहा है राज्यसभा के सदस्य का चुनाव, राज्यसभा के सदस्य का चुनाव विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं। वेरी गुड, ये B option as it is यहां से पॉइंट उठाया गया है, ये राइट हो जाता है। सी कहता है कि ये मुख्यतः संसद में राज्यों के, हाँ राज्यसभा मुख्य रूप से देश के राज्यों की प्रतिनिधि के रूप में काम करती है। वेरी गुड, सी ऑप्शन भी यहां से उठा लिया गया है जो कि बिल्कुल राइट है। अगला कहता है कि इसकी लोकसभा के द्वारा प्रवर्तित नियमों की पुनरावृत्ति परिवर्तन में भूमिका है। जी हाँ, संसद का ये जो सदन है वो लोकसभा के द्वारा पारित किए गए कानूनों की समीक्षा करता है, अगर जरूरत हुई तो उसमें संशोधन भी करता है, उसमें परिवर्तन भी करता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ए गलत है, बाकी सारे ही ऑप्शंस राइट हो जाते हैं। ए गलत है क्योंकि यहाँ पे अगर राष्ट्रपति होता तब ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाता, बाकी बी सी डी तीनों ही ऑप्शन राइट हो जाते हैं। हम बी सी डी के साथ में चले जाएंगे, B C D is the right one over here. Very good, बहुत बेहतरीन प्रश्न। अगला प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। इसमें से कौन सा है जो मौलिक अधिकार नहीं है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या फिर प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण करना। कौन सा है जो मौलिक अधिकार नहीं है?
तो हम लोगों ने मौलिक अधिकारों के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा था। भारतीय संविधान में जो हमारे मौलिक अधिकार हैं, जैसे पॉइंट दिया गया था कि पहला धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार देखिए यहाँ पे है, जिसमें कहा गया है कि सभी नागरिकों को पूरी धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा का धर्म अपनाने, उसका प्रचार प्रसार करने का पूरा अधिकार, यानी कि ये तो हमारा सही है, मौलिक अधिकार है। पूछ रहा था कि कौन सा नहीं है। दूसरा कह रहा था संवैधानिक उपचार का अधिकार, ठीक है, संवैधानिक उपचार का अधिकार यह भी क्या है, हमारा मौलिक अधिकार है, जिसमें कहा गया है अगर किसी नागरिक को लगता है कि राज्य के द्वारा उसके किसी मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है, उल्लंघन हो रहा है, तो वो अदालत में जा सकता है। वेरी गुड, ये भी राइट है। तीसरा था संपत्ति का अधिकार, क्या इसमें संपत्ति का अधिकार कहीं पे है? नहीं है। अगला कह रहा था प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण करना, तो प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण करना वो इसके अंतर्गत, यानी कि शैक्षणिक अधिकार के अंतर्गत, वो हमारा शिक्षा का अधिकार भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत ही आता है, लेकिन संपत्ति का अधिकार इसमें कहीं नहीं दिया गया है। इसमें हमारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, संवैधानिक उपचार का अधिकार हो गया, प्रारंभिक शिक्षा ग्रहण करना, ये सारे मौलिक अधिकार हैं। लेकिन जो संपत्ति का अधिकार है डियर फ्रेंड, ये मौलिक अधिकार नहीं है। क्या मौलिक अधिकार नहीं है? इसको 44वें संविधान संशोधन, 44वें संविधान संशोधन से हटा दिया गया और संविधान के भाग 12 में अनुच्छेद 301 के तहत इसको कानूनी अथवा विधिक अधिकार बनाया गया है। किसको? संपत्ति के अधिकार को। ये हमारा मौलिक अधिकार नहीं है। ऑप्शन जो सी रहेगा वो इस प्रश्न में हमारा राइट हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत बेहतरीन प्रश्न, एक से बढ़कर एक प्रश्न कहता है। नेक्स्ट, संयुक्त राज्य अमेरिका में 1964 के नागरिक अधिकार अधिनियम ने डैश के आधार पर भेदभाव का निषेध कर दिया। किसके आधार पर भेदभाव का निषेध कर दिया? इसके ऑप्शन नीचे पढ़ते हैं। नस्ल के आधार पर, धर्म के आधार पर, जेंडर के आधार पर, राष्ट्रीय मूल के आधार पर। सही विकल्प हमको यहाँ पे चुनना है। जो भी विद्यार्थी ये NCERT को पढ़ रहा है डेफिनेटली वही एग्जाम को क्रैक कर पाएगा। यहाँ पे देखिए प्रश्न का आंसर यहाँ पे दिया है कि 1964, अच्छा जिस बच्चे ने ये हमने जो क्लासेस ली हैं अगर इसको पढ़ा है तभी वो आंसर कर सकता है। 1964 में नागरिक अधिकार कानून पारित किया गया, ठीक है। इस कानून के जरिए संयुक्त राज्य अमेरिका में नस्ल, धर्म और राष्ट्रीयता के आधार पर किसी भी तरह के भेदभाव को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें राइट हो जाएंगी, नस्ल, धर्म और राष्ट्रीयता, जिसको नेशनल ओरिजिन अथवा राष्ट्रीय मूल कहते हैं। तो नस्ल, धर्म और राष्ट्रीय मूल के आधार पर भेदभाव का निषेध किया गया है। एक तो हमारा क्या हो जाएगा, नस्ल सही है, धर्म के आधार पर तथा राष्ट्रीयता के आधार पर। ओके, राष्ट्रीयता अथवा अर्थात राष्ट्रीय मूल के आधार पर क्या होगा, भेदभाव का निषेध किया गया है। ए, बी और डी ऑप्शन इसमें आपके राइट हो जाएंगे, ए बी डी। ठीक है, option B is the right one in this question. इतनी बात क्लियर हो गई, क्वेश्चन आपने पहले ही समझ लिया था। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है, क्या कहता है प्रश्न देखिएगा, कब का प्रश्न है ये? 30 जनवरी 2023 का प्रश्न है। कहता है एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक है डैश का होना या लागू करना। किसका होना या लागू करना? प्रतिनिधित्व की आनुपातिक व्यवस्था, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, first past the post system या फिर क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व। Which option, यहाँ पे कौन सा ऑप्शन राइट होगा आपका? प्रश्न का आंसर यहाँ पे मिलेगा। प्रश्न क्या कह रहा था कि एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक क्या है? तो आधारभूत सूचक है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इसका मतलब होता है देश के सभी वयस्क नागरिकों को वोट देने का अधिकार है। तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी कि यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज ऑप्शन रहेगा वह राइट हो जाएगा। एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। Option B is the right one in this question. Very good. अगला प्रश्न लेते हैं। कहता है भारतीय संघीय व्यवस्था के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस विषय पर केंद्र सरकार कानून नहीं बना सकती? बैंकिंग, संचार, पुलिस या फिर मुद्रा। किस पर जो है कि कानून नहीं बना सकती? तो यहाँ पे अगर हम बात करें, जैसे यहाँ पे बैंकिंग हो गया, संचार हो गया, मुद्रा हो गया, ये केंद्रीय सरकार के विषय हैं। जबकि आपका पुलिस हो, जेल हो, या जैसे जो स्थानीय सरकार होती और स्वच्छता है, अस्पताल है, सार्वजनिक व्यवस्था है, ये सभी राज्य सूची के विषय होते हैं। ठीक है, तो पुलिस आपका किसमें जाएगा? ये राज्य सूची का विषय है, इस पर केंद्र सरकार कानून नहीं बना सकती है। इसलिए सिंपल सा आंसर है ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। कहता है भारत में सरकार तीन स्तरों पर काम करती है, कौन कौन से? विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। तीन स्तरों पर काम करती है। इस सिद्धांत को संविधान की भाषा में क्या कहा गया है? इसको संविधान की भाषा में संघवाद, फेडरलिज्म कहा जाता है। ठीक है, ओके, इतनी बात क्लियर है। Option C is the right one in this question. आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न कहता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार मौलिक अधिकारों के दोहरे उद्देश्य क्या हैं? वेरी गुड, यहाँ पे आइए अब इसका आंसर देखते हैं। यहाँ पे प्रश्न का आंसर दिया गया है। कहता है डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि इनका दोहरा उद्देश्य है। किनका? मौलिक अधिकारों का दोहरा उद्देश्य है। पहला है, हर एक नागरिक ऐसी स्थिति में हो कि वह उन अधिकारों के लिए दावेदारी कर सकें, और दूसरा, ये अधिकार हर उस सत्ता और संस्था के लिए बाध्यकारी भी हों जिसे कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। तो ये हैं मौलिक अधिकारों के बारे में, ये दोहरे उद्देश्य हैं अकॉर्डिंग टू डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, आप ध्यान रखिएगा। इसमें हमारा ऑप्शन एक तो फर्स्ट राइट हो जाएगा, प्रत्येक नागरिक ऐसी स्थिति में हो कि वह उन अधिकारों के लिए दावेदारी कर सके, और सेकंड ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा, ये अधिकार हर उस सत्ता और संस्था के लिए बाध्यकारी हो जिसे कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। ए और बी दोनों ऑप्शन यहाँ पे हमारे राइट हो जाते हैं, इसलिए इसमें हम ए और बी के साथ में चले जाएंगे। वेरी गुड, बहुत बेहतरीन प्रश्न, एक से बढ़कर एक प्रश्न। अगला कहता है, भारतीय संविधान का कौन सा हिस्सा या भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श होने की घोषणा करता है? कौन सा हिस्सा है, कौन सा भाग है जो कल्याणकारी राज्य के आदर्श होने की घोषणा करता है? तो वो क्या हो जाएगा? वो हमारा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हो जाएंगे। भारतीय संविधान के भाग 4 में निहित राज्य के नीति निर्देशक तत्व कल्याणकारी राज्य के आदर्श होने की घोषणा करते हैं। Option B is the right one over here. अगला प्रश्न कहता है, घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा के लिए एक्ट प्रभावी हुआ कब? ये एक्ट कब प्रभावी हुआ? 29 जनवरी 2023 का प्रश्न है। देखिए यहाँ पे हमने पढ़ा था घरेलू हिंसा कानून 2005 के बारे में। ये घरेलू हिंसा कानून 2005 में महिलाओं की सुरक्षा की परिभाषा ने घरेलू शब्द की समझ को और अधिक व्यापक बना दिया। अब ऐसी महिलाएं भी घरेलू दायरे का हिस्सा मानी जाएंगी जो हिंसा करने वाले पुरुष के साथ एक ही मकान में रहती हैं या रह चुकी हैं। ये जो घरेलू हिंसा कानून 2005 है, ये हमारा लागू कब से हुआ? ये 2006 से घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून लागू हुआ। कब से लागू हुआ? 2006 से। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो डी रहेगा 2006, यह राइट हो जाएगा। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, कहता है कि किस मौलिक अधिकार के तहत किसी नागरिक को कम मेहनताने पर काम करने या बंधुआ मजदूर के तौर पर काम करने या बंधुआ मजदूर के तौर पर काम करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। कौन से अधिकार के अंतर्गत ये बात कही गई है? तो वह है हमारा शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसमें देखिए यहाँ पे लिखा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जिसमें कहा गया है मानव व्यापार, जबरिया श्रम। क्या कहा गया है? जबरिया श्रम, यानी कि मजदूरी के लिए मजबूर करना, ठीक है, जबरिया श्रम और 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को मजदूरी पर रखना अपराध होगा। ये शोषण के विरुद्ध अधिकार होगा जिसमें आप जबरिया श्रम कराएंगे, ठीक है।
जबरिया श्रम यानी कि जबरदस्ती आप उससे श्रम मेहनत करवा रहे हैं, मजदूरी करवा रहे हैं, यानी कि कम मजदूरी दे करके, दिहाड़ी कम दे करके मजदूरी करवा रहे हैं, या आप उसको आपने बंधुआ मजदूर बना करके रखा है, ठीक है, या उसको काम के लिए मजबूर कर रहे हैं आप, तो ये जबरिया श्रम जो है ये शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत आएगा। यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो सी रहेगा ये राइट हो जाएगा, शोषण के विरुद्ध अधिकार। ओके, इतनी बात क्लियर है। अगला प्रश्न लेते हैं। कहता है, कथन कहता है कि शक्तियों के बंटवारे का प्रावधान सरकार के तीनों अंगों कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के बीच सामंजस्य सुनिश्चित करने के लिए एक प्रयास है। शक्तियों का बंटवारा ये दर्शाता है, क्या दर्शाता है कि प्रत्येक अंग सरकार के दूसरे अंग पर अंकुश रखता है, यह तीनों अंग अपने परिभाषित क्षेत्र के क्षेत्राधिकारों के तहत काम करते हैं, जिसका जो क्षेत्र है, या फिर ये प्रावधान भारतीय नागरिकों के अधिकारों और आज़ादी की रक्षा करता है, या फिर ये प्रावधान केंद्र और राज्य सरकारों के बीच सुगम लेन देन की सुनिश्चित व्यवस्था करता है। प्रश्न का आंसर यहाँ पे हमको मिलता है, जैसे इसमें कहा गया कि शक्तियों के बंटवारे का प्रावधान, ठीक है, शक्तियों के बंटवारे का प्रावधान जिसमें सरकार के तीन अंग हैं, सरकार के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ठीक है। इनके बीच सामंजस्य या समन्वय सुनिश्चित करने के लिए जो प्रयास है वो दर्शाता है कि प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है, ठीक है, हर अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है, उस पर कंट्रोल रखता है। और दूसरा, ये जो तीनों अंग हैं, तीनों अंगों के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। तीनों अंग अपने जो है कि जो भी इनको क्षेत्र दिए गए हैं उनके तहत ये काम करते हैं। ओके, तो इस तरीके से ऑप्शन ए और बी दोनों हमारे राइट हो जाएंगे। इसमें पहला ऑप्शन है कि हर अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है, तीसरा तीनों अंग क्या करते हैं, इनके बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। इनको जो भी क्षेत्र दिया गया है, जिस क्षेत्र पर इनका अधिकार है, ये उसी के तहत काम करते हैं, उससे बाहर नहीं, ठीक है। ए और बी दोनों ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाते हैं, तो आप इसके साथ में सी ऑप्शन के साथ में चले जाएंगे। वेरी गुड, नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं। कहता है कि सरकार के तीनों अंग भिन्न भिन्न अधिकारों का पालन करते हैं। सरकार के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। ये अलग अलग अधिकारों का पालन करते हैं। इसको क्या कहा जाता है? डियर फ्रेंड, अभी मैंने जस्ट आपको बताया, इसको शक्तियों का बंटवारा कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? शक्तियों का बंटवारा कहते हैं। और इसमें ये जो तीन अंग होते हैं, हर अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है और ये तीनों अंगों के बीच में सत्ता का संतुलन बना रहता है। इनको जो भी क्षेत्र दिए गए हैं ये उन्हीं के तहत में काम करते हैं। Option C is the right one over here.
अगला प्रश्न कहता है राज्यसभा के अधिकांश सदस्यों का चुनाव किया जाता है। किसके द्वारा राज्यसभा के अधिकांश सदस्यों का चुनाव किया जाता है? प्रश्न का आंसर यहाँ पे मिलेगा। प्रश्न कहता है कि राज्यसभा के अधिकांश सदस्यों का चुनाव किया जाता है, तो वो राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा राज्यसभा के अधिकांश सदस्यों का चुनाव किया जाता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा राज्यसभा के अधिकांश सदस्यों का चुनाव किया जाता है। Option D is the right one over here. अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न कहता है कि विपक्ष किस प्रकार सरकार की जवाबदेही को सुनिश्चित करता है? सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की रचनात्मक आलोचना के द्वारा, जनमानस की राय को व्यक्त करके, सत्ताधारी दल की निरंकुशताओं पर रोक लगाकर या संसद में बाधाएं डाल करके। किस तरह से विपक्ष जो है वो सरकार की जवाबदेही को सुनिश्चित करता है? प्रश्न का आंसर यहाँ पे मिलेगा। प्रश्न कह रहा था कि विपक्ष किस प्रकार सरकार की जवाबदेही को सुनिश्चित करता है, तो यहाँ पे लोकतंत्र के स्वस्थ संचालन में जो विपक्षी दल होता है वो एक अहम रोल प्ले करता है। सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की कमियों को सामने लाते हैं, यानी कि उसकी आलोचना करते हैं और फिर नीतियों के लिए जनसमर्थन जुटाते हैं। तो कुल मिलाकर के नीतियों और कार्यक्रमों की आलोचना के द्वारा विपक्ष जो है वो सरकार की जवाबदेही को सुनिश्चित करता है, इसलिए ऑप्शन ए राइट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, सारे प्रश्नों का आंसर आपको इसी NCERT में मिलेगा, सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की रचनात्मक आलोचना के द्वारा। Option A is the right one over here. अगला प्रश्न लीजिए, कहता है, देखिएगा, घरेलू हिंसा में महिलाओं के संरक्षण वाला अधिनियम कब पारित हुआ? देखिए पारित हुआ 2004 में, लागू हुआ 2006 में। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। पारित पूछ रहा है या पूछ रहा है कि प्रभावी कब से हुआ। ठीक है, 2006 भी राइट हो जाएगा, 2005 भी इसमें राइट हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। आगे बढ़ेंगे, नेपाल में 2008 में किस तरह का परिवर्तन आया? कि राजतंत्र से लोकतंत्र की तरफ बढ़ा नेपाल, या फिर लोकतंत्र से राजतंत्र की तरफ चला गया, राजतंत्र से कुलीन तंत्र की तरफ तो नहीं चला गया? क्या आंसर है? प्रश्न का आंसर यहाँ पे दिया है कि 2008 में राजतंत्र को खत्म करने के बाद नेपाल लोकतंत्र बन गया, यानी कि 2008 में नेपाल जो था वो राजतंत्र से लोकतंत्र की तरफ चला गया। ओके, तो इसमें हम जाएंगे राजतंत्र से लोकतंत्र की तरफ, from monarchy to democracy. Option A is the right one in this question. अगला प्रश्न कहता है संविधान के किस भाग को भारतीय संविधान की अंतरात्मा माना जाता है? किस भाग को? प्रश्न का आंसर दिया है मौलिक अधिकार वाले खंड को भारतीय संविधान की अंतरात्मा माना जाता है, यानी कि मौलिक अधिकारों को संविधान की अंतरात्मा भी कहते हैं। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? मौलिक अधिकार, fundamental rights. Option D is the right one over here. हर एक प्रश्न का आंसर आपको इसी NCERT में मिलेगा, बाहर से कुछ नहीं मिलता। जो बच्चा NCERT पढ़ेगा डेफिनेटली वही एग्जाम क्रैक कर पाएगा। प्रत्येक नागरिक को स्वतंत्रता है अपने धर्म का पालन और अनुसरण करने की। भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित किस सिद्धांत से यह स्वतंत्रता उत्पन्न हुई है जिसमें हर व्यक्ति अपने धर्म का पालन कर सकता है? तो वह सिद्धांत है हमारा धर्म निरपेक्षता, जिसमें क्या कहा गया है कि हर व्यक्ति अपने धर्म का पालन कर सकता है, किसी भी धर्म को मान सकता है, राज्य उसमें किसी भी तरह से इंटरफेयर नहीं करेगा, है ना। यहाँ पे पॉइंट भी बता दें कि भारतीय संविधान सभी को अपने धार्मिक विश्वासों और तौर तरीकों को अपनाने की पूरी छूट देता है, किसी पर कोई प्रतिबंध नहीं है कि तुम ये धर्म नहीं मान सकते, तुम वो धर्म नहीं मान सकते। प्रश्न कहता है नेक्स्ट कि निम्नलिखित में से कौन सा घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 संबंधित नहीं है? किससे संबंधित नहीं है? क्या महिलाओं का उसके पति द्वारा यौन उत्पीड़न से संबंधित नहीं है, या घर के भीतर मौखिक और भावनात्मक धमकियों से संबंधित नहीं है, घर के भीतर एक महिला का आर्थिक शोषण से संबंधित नहीं है, महिला की जाति के आधार पर सामाजिक भेदभाव से संबंधित नहीं है? किससे संबंधित नहीं है? आइए आंसर देखते हैं। प्रश्न का आंसर यहाँ पे दिया है, कहता है कि कौन सा है जो घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 संबंधित नहीं है। तो देखिए ये जो घरेलू हिंसा कानून 2005 संबंधित है, इसमें ये कहा गया है कि जब परिवार का कोई पुरुष सदस्य, आमतौर पर पति, घर की किसी औरत अर्थात पत्नी के साथ मारपीट करता है, उसे चोट पहुंचाता है या मारपीट अथवा चोट की धमकी देता है, तो सामान्यतः इसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। औरत को ये नुकसान शारीरिक मारपीट या भावनात्मक शोषण के कारण पहुंच सकता है। अर्थात कहा गया है कि महिला को जो है कि उसको भावनात्मक तरीके से भी शोषण उसका हो सकता है, भावनात्मक धमकियां दी जा सकती हैं। ये शोषण मौखिक भी हो सकता है, भावनात्मक भी हो सकता है, या फिर महिला का उसके पति द्वारा यौन उत्पीड़न भी हो सकता है, या फिर उस महिला का ये आर्थिक शोषण भी हो सकता है। तो इसमें ये तीन चीज़ें ध्यान रखिएगा। क्या क्या कहा गया है कि मारपीट द्वारा भावनात्मक शोषण, मौखिक शोषण, यौन शोषण, आर्थिक शोषण, ये चार चीज़ें इसमें इंक्लूड की गई हैं। ठीक है, ये सब चीज़ें इसमें हो सकती हैं।
प्रश्न कहता है तो महिला का उसके पति द्वारा यौन उत्पीड़न, ये घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 से संबंधित है। घर के भीतर मौखिक भावनात्मक धमकियां भी, ये भी संबंधित है। घर के भीतर एक महिला का आर्थिक शोषण भी संबंधित है। जाति के आधार पर सामाजिक भेदभाव की बात कहीं नहीं की गई है। तो ये जो पॉइंट है ये हमारा महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 से संबंधित नहीं है। Option D is the right one over here. अगला प्रश्न लेते हैं, कहता है, देखिएगा क्या कहता है प्रश्न, किसी नागरिक के मौलिक अधिकारों का हनन होने पर उसके द्वारा न्यायालय में जाने का अधिकार निम्नलिखित में से कौन सुनिश्चित करता है? प्रश्न का आंसर यहाँ पे दिया, यदि किसी नागरिक को लगता है कि राज्य के द्वारा उसके मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है, उल्लंघन हुआ है, तो इस अधिकार का सहारा लेकर वह अदालत में जा सकता है, अर्थात संवैधानिक उपचार का अधिकार है ये। इसमें हम जाएंगे संवैधानिक उपचार के अधिकार के साथ में। Option B is the right one over here. अगला प्रश्न लेते हैं, और शायद ये लास्ट प्रश्न नहीं, शायद ये लास्ट प्रश्न नहीं है। प्रश्न कहता है कि भारतीय संविधान के अनुसार एक धर्मनिरपेक्ष राज्य को डैश चाहिए, क्या चाहिए? तो भारतीय संविधान के अनुसार एक धर्मनिरपेक्ष राज्य को किसी एक धर्म का समर्थन नहीं देना चाहिए, किसी एक धर्म को समर्थन नहीं देना चाहिए। ऑप्शन सी राइट हो जाता है। अगला प्रश्न कहता है कि देखिए ये शायद ये लास्ट प्रश्न है आपका, और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करके जाएं, बता के जाएं क्लास कैसी रही। बाकी आपकी पॉलिटी फटाफट कंप्लीट होने वाली है। भारतीय डैश के दिन को याद करने के लिए गणतंत्र दिवस मनाते हैं। इस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था, इसलिए हम गणतंत्रता दिवस 26 जनवरी को मनाते हैं। 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। Option C is the right one over here. So dear, ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने जो चैप्टर 1, 2, 3 था पॉलिटी का, इसके PYQ हमने डिस्कस कर लिया अकॉर्डिंग टू चैप्टर। अब आगे हम चैप्टर 4 पढ़ेंगे, उसके साथ में क्वेश्चन साथ में ही कर लेंगे। 5, 6, 7, 8 चैप्टर हैं, ठीक है, फटाफट कंप्लीट करेंगे। प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, आप वहाँ से सभी वीडियो को सीक्वेंस में देख सकते हैं। Thank you so much.